स्वागत है आपका हमारे YouTube channel knowledge Fatafat में। तो कल की डेट में ए के के बहुत सारे छात्रों का रिजल्ट आया, बहुत सारे लोगों का पहले भी आ चुका है। तो जिनके भी रिजल्ट में ufm शो कर रहा है, येलो कलर में दिख रहा है कि your result will be update soon, या ufm दे रहा है या इनकम्प्लीट शो हो रहा है, तो ऐसे छात्रों को क्या करना होगा, रिजल्ट कैसे सही होगा, ufm अगर लग गया है तो क्या पूरे सब्जेक्ट में बैक लगेगी या सिर्फ एक सब्जेक्ट में बैक लगेगी, इन सारी चीज़ों पर मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। अगर आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो भी ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग देख सकते हो, मैं आपको कई सारे रिजल्ट दिखाता हूँ, आप लोग को मैच कराइएगा। Result withheld under ufm, इसमें दे रहा है कि आपका रिजल्ट ufm की वजह से हेल्ड कर दिया गया है। और स्टूडेंट ने बोला भी है कि मैंने चीटिंग कोई नहीं किया था, ना ही कोई टीचर मुझे बोला है, लेकिन रिजल्ट आया तो ufm शो कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हो एक रिजल्ट और है, यहाँ पर लिखा गया है result withheld under ufm, ये चीज़ें देख सकते हो। फिर रिजल्ट एक आया तो इसमें लिखा है your result will be updated soon. ये तो मान लो इनका result update सून होने के लिए बता रहा है और यहाँ पर रिजल्ट स्टेटस में इनकम्प्लीट दे रहा है। ये ufm के अंदर नहीं आएंगे, इनके रिजल्ट में ये बोल रहा है कि आपका रिजल्ट जल्द सही हो जाएगा, लेकिन इनके रिजल्ट में बोल रहा है कि आपका ufm लगा दिया गया है। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है, ये क्यों आया है, यहाँ पर भी देख सकते हो कि स्टूडेंट ने इंस्टाग्राम पर शेयर किया 3 मई को इनका रिजल्ट आ चुका है और ufm की वजह से रुका है। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि ऐसे बहुत से लोग हैं पर इस पर एक वीडियो बनाई। ये बोल रहे थे, इनसे मैंने बात भी किया तो इन्होंने बोला कि इनके क्लास में 15 से 20 स्टूडेंट का ऐसा रिजल्ट शो कर रहा है। अब सोचो 15 से 20 स्टूडेंट का डायरेक्ट ufm तो लगेगा नहीं, क्या 15-20 स्टूडेंट इनके क्लास में चीटिंग कर रहे थे? ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। उसके साथ यहाँ पर भी देख सकते हो, ये भी बोल रहे हैं कि सर मेरा ufm शो कर रहा है, अ, इन्होंने बोला कि मैंने नंबर लिखा था। तो देखो इनकी जो इशू है, इनका जो प्रॉब्लम है, ये तो जायज़ है कि इन्होंने नंबर लिखा था। अब मैं समझाता हूँ आपको। देखो अगर आपके रिजल्ट में ufm लगा है तो इसका मतलब है, इसका मतलब ये होता है कि आप चीटिंग करते हुए पकड़े गए हो। लेकिन अब इस बार क्या हुआ कि मैक्सिमम छात्र बोल रहे हैं कि मैंने चीटिंग की ही नहीं, ना तो टीचर बोला। वैसे अगर आपकी ufm यहाँ पर शो होती है तो एग्ज़ाम टाइम में ही अगर आप चीटिंग करते हो तो आपको टीचर बोल देता है कि आप ऐसे ऐसे पकड़े गए, मैं तुम्हारा ufm लगा दूंगा। अगर ऐसा टीचर बोला तो एक बार समझ में आता है कि हाँ भाई ufm लगेगा। दूसरी चीज़ कि ए के टू ने साफ-साफ बोला कि आप अपनी कॉपी पर ना तो अपना नाम लिख सकते हो, ना तो अपना मोबाइल नंबर लिख सकते हो, कोई ऐसी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं लिख सकते हो। तो अगर आपको टीचर क्लास में बोला है एग्ज़ाम के समय चीटिंग करते हुए पकड़ा है, तो एक बार अगर ufm लगे तो मान लेते हैं कि हाँ आपका ufm जेन्युइन है, ufm लगा है। दूसरी चीज़, अगर आपने कॉपी में मोबाइल नंबर या नाम कुछ ऐसा डिटेल लिखा है पैसे के रिगार्डिंग, तो भी अगर आपका ufm लगा तो वो जेन्युइन है भाई, आपका ufm लगा है। लेकिन अगर आपने कुछ किया ही नहीं है, आपको क्लियर है कि आपको कोई टीचर नहीं बोला था, आपने कॉपी में कुछ नंबर नहीं लिखा है, तो इस केस में जो छात्र बहुत सारे हैं जो बोल रहे हैं कि मेरे क्लास में 20 लोगों का लगा है, मेरे दोस्त का भी लगा है, तो ऐसे छात्रों को घबराने की कोई बात नहीं है, उनका result ऑटोमेटिक update हो जाएगा।
अब इन केस आपका result update नहीं होता है तो आपको ये साइड में Ufm वाली ईमेल आईडी ए के टी की दिख रही होगी, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर साइड में आप लोग देख सकते हो Ufm की आईडी दिख रही होगी, इस पर ए के टू को मेल करना है। अभी ए के टू कुछ दिनों में सर्कुलर जारी करेगा Ufm को लेकर, तो उसमें आप लोग अपनी सफाई दे देना। ईमेल आईडी मैं बगल में मेंशन किया हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वहाँ पर आप लोग बता देना कैसा कैसा आपके साथ हुआ है। अगर आपने गलती की है तो बता देना, अगर नहीं की है तो भी आपको सफाई दे देना, आपका result update हो जाएगा। बाकी जिनका रिजल्ट इनकम्प्लीट है उनको तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, उनका result maximum with in seven days या एट डेज़ में उनका result update हो जाएगा। चीज़ें हो गई क्लियर, आपको ईमेल आईडी भी बता दी, ईमेल करना होता है, लेकिन उसके लिए ए के टू एक पर्टिकुलर सर्कुलर जारी करता है कि भाई आपको पाँच से दस दिन का, इतने से इतने दिन का समय दिया जाता है, आप इस ईमेल आईडी पर हमें ईमेल कर दो, तो उस बीच आप लोग अपना ईमेल कर देना। अगर अभी करना चाहते हो तो अभी भी कर सकते हो। बाकी कंडीशन भी बता दी कि अगर आपने कोई गलती नहीं की है तो आपका रिजल्ट सही हो जाएगा। अगर आपने भाई गलती की है, नंबर लिखा है मोबाइल नंबर, तो थोड़ा रिस्क हो सकता है भाई, आपका Ufm लग सकता है। अब एक और डाउट क्लियर कर दूं कि Ufm लगने पर आपको पूरे सब्जेक्ट में बैक लगती है, मतलब पूरे में बैक लगती है क्या? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप जिस सब्जेक्ट में नकल करते हुए पकड़े गए हो, जिस सब्जेक्ट की वजह से आपका नंबर रुका है, आपको उसी सब्जेक्ट का पेपर देना होता है। Ufm का मतलब यही होता है। Ufm का मतलब ये नहीं है कि आपका एक सब्जेक्ट में Ufm लगा तो आपका पांचों सब्जेक्ट का पेपर देना पड़ेगा, समझ गए? तो I think आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। बाकी अब बहुत सारे छात्र बोल रहे हैं कि सर कल बी फार्मा सेवन सेमेस्टर का रिजल्ट आया, बहुत सारे लोगों का आ गया, लेकिन मेरे पड़ोसी कॉलेज में नहीं आया बहुत सारे छात्रों का, ऐसा क्यों? तो इस पर शाम तक वीडियो आ जाएगी, उसको भी वॉच कर लेना। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दो। बाकी Telegram Channel को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, क्योंकि वहाँ पर जो भी अपडेट होगी, जो भी लिंक होगा रिजल्ट चेक करने का, सब कुछ मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। Thank you, bye bye.